Welcome to Shreejifood. आज हम बनाएंगे नानखटाई। आज हम नानखटाई जैसी बेकरी में मिलती है सेम उसी तरह की घर पे किस तरह से बनानी है वो देखेंगे और उसमें हम कोई भी बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर का यूज़ नहीं करने वाले, फिर भी इसका रिजल्ट बहुत ही परफेक्ट मिलता है। तो चलिए इसे किस तरह से बनाना है वो हम देख लेते हैं। हर रोज़ इस तरह की नई नई रेसिपी सीखने के लिए मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें और बाजू में दिए गए इस बेल आइकॉन पे क्लिक कर दे ताकि मेरे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और जिन्होंने मेरे चैनल को SUBSCRIBE किया हुआ है उनका धन्यवाद। नानखटाई बनाने के लिए हमें चाहिए 250 ग्राम मैदा, 200 ग्राम पीसी हुई चीनी, 1 टीस्पून इलायची का पाउडर, 50 ग्राम सूजी और 220 ग्राम वनस्पति घी। तो सबसे पहले हम मैदा और चीनी को छान लेते हैं। अब एक मिक्सिंग बाउल में हम ये घी ले लेंगे और इसे एकदम स्मूथ होने तक फेंटते रहे। तीन चार मिनट के बाद ये इस तरह से स्मूथ हो जाएगा। अब इसमें पीसी हुई चीनी ऐड करें और चार से पाँच मिनट तक इसे भी आप फेंटते रहे। ये प्रोसेस बहुत ही इम्पोर्टेंट है नानखटाई को सॉफ्ट बनाने के लिए। अब इसमें इलायची पाउडर, सूजी और जो मैदा लिया है वो इसमें ऐड कर देंगे। अब इसे हाथों से मिक्स करेंगे। तो हल्के हाथों से इसे मिक्स करते जाए। अगर आपको ज़रूरत लगे तो एक से दो टेबलस्पून जितना घी मेल्ट करके इसमें ऐड कर सकते हैं। इसका इस तरह से एकदम सॉफ्ट आटा लगाना है। अब इसमें से गोल गोल बॉल्स हम बनाएंगे, क्योंकि नानखटाई जब गर्म होगी तो अपने आप ही उसका शेप आ जाता है। तो इस तरह से गोल बॉल्स आप बना ले इस साइज के। अब इसे हम बेक करने के लिए रखेंगे। मैंने ओवन को 180 डिग्री पर 10 मिनट के लिए प्रीहीट कर लिया था। अब इसे बेक करने के लिए रखना है। तो फिर से इसे 180 डिग्री पर बोथ साइड और 17 मिनट के लिए नानखटाई को बेक कर लेंगे। इसे बाहर निकाल लेंगे। जब ये थोड़ी ठंडी हो जाए तब हम इसे प्लेट में ले लेंगे।
अब हमारी नानखटाई सर्विंग के लिए रेडी है। आप देख सकते हैं हमने इसमें बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा कुछ भी यूज़ नहीं किया, फिर भी ये एकदम फ्लफ़ी और सॉफ्ट बनती है। तो आप भी एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें। हम आप देख सकते हैं हमने जो नानखटाई बनाई वो एकदम परफेक्ट और अंदर से उसकी एकदम जाली बन चुकी है, जो खाने में एकदम सॉफ्ट लगती है। तो आप भी एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद है आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी। इसी तरह की और रेसिपी सीखने के लिए मेरे चैनल को SBSCRIBE करना ना भूलें।